हेलो दोस्तों नमस्कार मैं योगिश आपका स्वागत करता हूँ हमारी चैनल था मीजिक फील में दोस्तों आज हम मेरा एक फेवरेट सॉंग प्ले करना सीखेंगे मैं शायर तो नहीं फ्रॉम दा मुवी बॉबी और दोस्तों इस सॉंग को गाया है शेलेंडर सिंग सर्वने दोस्तों यह गाना E minor scale के अंदर है और दोस्तों इस complete सॉंग को हम 7 chords के अंदर प्ले करना सीखेंगे देख लीजी कौनसी कौनसी chord है पहली chord है E minor इसके बाद B major C major A minor B 7th देखिए इसके बाद D major और last chord है दोस्तों G major देखिए तो इन chords के अंदर हम इस complete सॉंग को प्ले करना सीखेंगे वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरी एक चोटी से रिक्वेस्ट है अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर ल जाएंगी तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को और सीखते हैं सॉंग को कीबड के उपर प्ले करना दोस्तों गाने की शुरुबात इस्ट्रिंग्स के एक इंट्रू म्यूजिक से होती है देख लीजिए मैं उसको बजा के दिखा देता हूं आपको इसके बाद कुछ इस तरीके का म्यूजिक है देखिए इसके बाद इस्ट्रिंग्स दोस्तों इसके बाद गाने की लाइन से स्टार्ट हो जाती है लाइन्स हैं मैं शायर तो नहीं मगर एह हसी जब से देखा मैंने तुछको मुझको शायरी आ गई देखिए किस तरीके से इसको प्ले करेंगे यहां पे एक छोटा सा गिटार का फिलर है देखिए वापिस से गाना गंटी निव करेंगे इसके बाद यहां पे एक स्ट्रिंग्स का फिलर है देखिए वापिस से गाना कंटी निव करेंगे देखिए यहां पे एक छोटा सा फिलर है देखिए इसके बाद वापिस से गाना कंटी निव करेंगे देखिए यहां पे एक स्ट्रिंग्स का फिलर है देखिए आगेन गाना कंटी निव एक यहां पर गिटार का फिलार है छोटा सा देखिए इसके बाद गाना कंटीनु करेंगे इस बार सारी लाइंस को दुबारा से रिपीट करना है देख लीजी एक बार फिर से बता देता हूं यहां पर एक चोटा सा फिलर अगेन गाना कंटीनु इसके बाद दोस्तों गाने का एमफस्स म्यूजिक देख लीजी इसको प्ले करके दिखा देता हूं मैं आपको इसके बाद यहां पर एक स्ट्रिंग का फिलर देखिए वापस से आपको वही म्यूजिक रिपीट करना है फिर से देख लीजी इसके बाद यहां पर एक स्ट्रिंग का रहना है देखिए इसके बाद दोस्तों गाने का अंतरा स्टार्ट हो जाता है लाइन्स हैं प्यार का नाम मैंने सुना था मगर प्यार क्या है मुझको नहीं ठीक अबर मैं तो उल्जा रहा उल्जनों की तरह दोस्तों मेरा दुश्मनों की तरह देख लीजी इसको किस तरीके से प्ले करेंगे एक बार और रिपीट करेंगे इसको देखिए इसके बाद लाइंस हैं मैं दुश्मन तो नहीं मगर ऐ हसी जब से देखा मैंने तुझको मुझको दोस्ती आ गई देख लीजिए पहले वाली लाइंस की तरह रिपीट करेंगे देखिए इसके बाद यहां पर एक फिलर आ जाएगा देखिए अगेन गाना कंटिनियू इसके बाद यहां पर एक गिटार का फिलर आ जाएगा अगेन गाना कंटिनियू इसके बाद एक बार और रिपीट करना है लाइंस को देखिए दोस्तों इसके बाद गाने का M2 मुजिक देख ली थी है इसको प्ले करने के लिए मैंने इस्ट्रिंग्स और हर्मनिका का यूज किया है देखिए इसके बाद यहां पर हर्मनिका जाएगी देखिए इसके बाद इस्ट्रिंग्स आजातनी ही देखिए यहां पर फिलूट आजाएगी फिर देखिए इसके बाद आपको वही एमफ़स म्यूजिक रिपीट करना है देखिए इसके बाद यहां पर एक स्ट्रिंग्स की रेनिंग आजाएगी देखिए दोस्तो इसके बाद गाने का अगला अंतरा स्टार्ट हो जाता है लाइन से सोचता हूँ अगर मैं दुआ मांगता हाथ अपने उठागर मैं क्या मांगता दोस्तो इस अंतरे को भी पहले वाले अंतरे की जैसे ही प्ले करना है कोई भी चेंजिस नहीं होंगे फाइनली दोस्तो हम लोगों ने आज की इस वीडियो में 7 कोट्स के अंदर इस कम्प्लीट सॉंग को प्ले करना सीख लिया है अगर आपका कोई डाउट हो या कुछ चीज नहीं समझ में आई हो तो प्लीज उसे कमेट बॉक्स में जरूर लिखें दोस्तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक कीजी शेर कीजी और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजी विकॉस मैं हत्रोत कीबोर्ड की पियानो की और म्यूजिक से जोड़ी वीडियो से लेकर आता रहता हूँ आप लोगों के लिए फिलाल के लिए दोस्तो इस वीडियो में इतना ही मैं मिलूँगा आपसे अगले वीडियो में तब तक के लिए जैहन बंदे मातरम दोस्तो